Good morning everyone and today we are going to discuss our new chapter name continuity and differentiability. तो इस चैप्टर में हम क्या सीखेंगे कि कैसे डिफरेंट पॉइंट पे कोई चीज़ कंटिन्यूस होती है और कैसे हम उस continuity का यूज़ करके किसी भी पॉइंट्स की differentiability को चेकआउट करते हैं। मतलब हमारा इस चैप्टर में मेन मकसद क्या होगा कि कैसे हम किसी चीज़ की differentiability फाइंड करते हैं और कैसे हम उसकी continuity फाइंड करते हैं। अब आपको सोच रहे होंगे कि हमारा हम ये continuity पढ़ते क्यों हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपने एक फिजिक्स में, फिजिक्स केमिस्ट्री में आप एक कंसेप्ट का यूज़ करते हो जिसको हम बोलते हैं इंस्टेंट स्पीड, या फिर निकालनी होती है इंस्टेंट वेलोसिटी, या फिर इसी तरह हमें और भी बहुत सी चीज़ें निकालनी पड़ती हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, D S upon D T. आपने जनरली देखा होगा हम उसके लिए यूज़ करते हैं D S upon D T. इसका मतलब क्या होता है डी एस का? डी एस का मतलब हम इसको डिनोट करते हैं as a change in speed upon change in time with respect to time. मतलब इतनी स्पीड में अगर मैं स्पीड में इतना चेंज करूँ तो मेरे टाइम में इतना चेंज करूँ, स्पीड में इतना चेंज करूँ, एस का मतलब चेंज इन स्पीड जिसको हम बोलते हैं इनिशियल स्पीड को माइनस करना है किसमें से, जो हमारी एग्जैक्ट स्पीड आई है। और टाइम चेंज इन टाइम का मतलब क्या है, जिस टाइम पे हम बाद में ट्रैवल कर रहे हैं और जिस टाइम पे हम एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम क्या है जिस पे हम ट्रैवल कर रहे हैं उसकी बात करते हैं, राइट। तो यानी कि इस तरह हम इस चीज़ को डिनोट करते हैं। वहाँ पे हम इस चीज़ का यूज़ करते हैं कि जहाँ पे हमने यूज़ करना होता है differentiability का। अब differentiability के लिए हम सब सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, continuity, क्योंकि continuity का कंसेप्ट ऐसा है जिसके बेस पे ही आप differentiability का कंसेप्ट यूज़ करते हो। अब मेन बात आती है कि continuity होती क्या है। Continuity, अब देखो इस ये वर्ड खुद को ही डिनोट कर रहा है कंटिन्यूअस, राइट। कंटिन्यूअस का मतलब क्या होता है, जो चल रहा है ना बस एक हिसाब से, मतलब जो बिल्कुल भी जिसमें बीच में कोई भी गैप या फिर ये कहो कि ब्रेक नहीं है, जो कंटिन्यूअस चल रहा है, हमें कोई मतलब नहीं कि वो किस साइड चल रहा है, बस चल रहा है वो, राइट। अब देखो, अब उसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं जिससे आपको और भी ज़्यादा क्लियर होगा कि continuity आखिर होती क्या है। मान लो मेरे पास एक एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, और हमने कोई लाइन इस पर जैसे ही खींच दी, ये वाली लाइन खींच दी, इसको मैंने नाम दे दिया पी, ठीक है। ये मेरे पास कोई लाइन है, इसको मैंने नाम दे दिया पी। इसमें क्या, जब ये लाइन मैंने लगाई, इसमें मेरे को पेन उठाना पड़ा नहीं, जब मेरे को इसमें कहीं भी पेन उठाना नहीं पड़ा और ये मैंने एक ही स्ट्रोक में लाइन खींच दी, तो यानी कि उसका मतलब मैंने कंटिन्यूटली कंटिन्यूसली लाइन खींची है, कह सकती हूँ मैं ये बात। अब देखो सेम यही चीज़ मैं आपको एक और चीज़ करके दिखाती हूँ। मान लो मेरे पास एक ये लाइन है ऐसे और मेरे को ये, अब देखो क्या ये मैंने कंटिन्यूस खींची है लाइन? नहीं, क्योंकि देखो इसमें ये पोर्शन जो है इस पे मेरी लाइन नहीं आई, तो यानी कि इस पॉइंट पे मेरे को पेन उठाना पड़ा, कह सकते हैं हम, यानी कि इस पॉइंट पे ब्रेक आ गया, ये भी हम बात बोल सकते हैं। तो continuity का मतलब क्या है, जब कोई चीज़ बिल्कुल कंटिन्यूअसली कंटिन्यूसली वेरी कर रही है। अब देखो जब हम क्लास टेंथ में कंसेप्ट करते थे f of x is equal to y, मतलब जैसे जैसे हम x की वैल्यू को चेंज करते रहेंगे वैसे वैसे हमारा y भी चेंज होता रहेगा। साथ में आपने एक कंसेप्ट और पढ़ा होगा जिसको हम बोलते थे हाइपरबोला, पैराबोला, ये सब कंसेप्ट, जिसमें जैसे let x is equal to y square, मतलब अगर हम x की वैल्यू कुछ भी पुट करेंगे तो y square आएगा। इसका डायग्राम कुछ इस तरह का बनता था, राइट। इसी तरह जब आप कंसेप्ट को चेंज करते हो f of x is equal to mod of x, sorry इसको बोलते हैं हम मोड ऑफ एक्स, इसको रिप्रेजेंट, मोड को हम कैसे खोलते हैं, मॉडुलस को, मॉडुलस को हम कैसे खोलते हैं, माइनस एक्स और प्लस एक्स में, राइट। मान लो जैसे जैसे मैं एक्स की वैल्यू चेंज करती रहूँगी वैसे वैसे वाई की वैल्यू में भी चेंज आएगा, और वाई की वैल्यू मेरे पास क्या है, मोड ऑफ एक्स। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा, ऐसा कुछ, राइट। तो मान लो आपने x की वैल्यू रखी ज़ीरो तो ज़ीरो यहाँ पे आएगा दोनों केसेस में, x की वैल्यू रखी वन तो एक आएगा आपका माइनस वन और एक आएगा प्लस वन, यानी कि यहाँ पे माइनस वन और ये प्लस वन। सिमिलरली मान लो आपने टू रखी तो ये minus two plus two minus three plus three, इस तरह आपकी वैल्यूज आती जाएगी जैसे जैसे आप x को वेरी कराते जाओगे। अब इससे इन सारे रिजल्ट से आपका एक रिजल्ट क्या निकला कि जब भी हम x की continuity की बात करते हैं तो वहाँ पे बात आती है कि जब भी हम कोई भी लाइन एक ही स्ट्रोक में बिना पेन उठाए ड्रॉ कर दें तो वहाँ पे हम इसकी क्या बोलते हैं, continuity बोलते हैं। अब इसको फंक्शंस में यूज़ कैसे करते हैं अब वो समझते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए हम डेफिनेशंस देख लेते हैं, आखिर में continuity होती क्या है। A function is said to be continuous, एक फंक्शन को कंटिन्यूअस तब कहा जाएगा at a point at x is equal to a, किसी भी पॉइंट ए पे if f of a exist. F of a exist करने का क्या मतलब है, देखो मान लो मैंने ये लाइन पी खींची थी, यहाँ पे ये कोई पॉइंट मान लो जब भी मैं x की कोई वैल्यू पुट करूँगी तो मेरे पास कोई वैल्यू आएगी। मान लो मैंने x की वैल्यू यहाँ पे f of x की वैल्यू मैंने पुट कर दी टू, ठीक है, मेरे पास यहाँ पे मेरे को कोई वैल्यू मिली, राइट।
अब देखो यहाँ पे जब इस वाले फिगर में बात करेंगे, जब हम इस वाली लाइन पे बात करेंगे, मान लो मैंने x की वैल्यू टू पुट की थी, लेकिन मेरी y की वैल्यू यहाँ पे नहीं आई, क्यों? इस लाइन में ब्रेक आ गया, राइट? समझ रहे हो? पहले आप एक बार समझ लो उस कंसेप्ट को, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। तो जब आप यहाँ पे x की वैल्यू मान लो पुट कर रहे हो और आपको y की वैल्यू मिल रही है, हर पॉइंट पे मिल रही है, राइट, हर पॉइंट पे मिल रही है ना, तो उसको आप कहोगे कि f of x है मेरा कंटिन्यूअस। अब देखो आपको यहाँ पे पूरी लाइन पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू मिलेगी, लेकिन इस पॉइंट ऑफ पे नहीं मिलेगी, इस पॉइंट पे आपको एक्स की वैल्यू नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लाइन में ब्रेक आ गया, ठीक है। इतनी बात समझ आई आपको? इसलिए कहते हैं कि एफ ऑफ ए एग्जिस्ट करना चाहिए का मतलब एफ ऑफ ए जब भी मैं एक्स की कोई वैल्यू पुट करूँ तो मेरे पास एफ ऑफ ए की कोई वैल्यू आनी चाहिए, और वो वैल्यू कैसी होनी चाहिए? फाइनाइट, डेफिनेट एंड रियल, ठीक है। मतलब ये नहीं है कि वो इन्फिनिटी आ जाए या फिर ज़ीरो बाई ज़ीरो कुछ भी फॉर्म बन जाए उसकी, ऐसी जो हम डिफाइन नहीं कर सकते, ऐसी उसकी कोई वैल्यू नहीं बननी चाहिए। और इसका थर्ड केस क्या कहता है, सेकंड केस क्या कहता है कि limit x, limit f of x exist, की लिमिट उसकी एग्जिस्ट करनी चाहिए। अब देखो लिमिट का कंसेप्ट आ गया। लिमिट का कंसेप्ट क्या कहता है, सबसे पहले लिमिट का कंसेप्ट हम समझ लेते हैं। मान लो मेरे पास एक कोई रियल लाइन है, मेरे पास ये नंबर है वन, ठीक है, और ये ज़ीरो और ये सॉरी ये माइनस वन, ये वन, ज़ीरो और ये वन, मेरे पास ये रियल लाइन है। अब एफ ऑफ एक्स के एग्जिस्ट लिमिट जब एक्स ऑफ ए हो तो एक्स ऑफ ए, ए को मैं मान लेती हूँ ज़ीरो। अब एफ ऑफ एक्स एग्जिस्ट करना चाहिए, मतलब ज़ीरो पे एफ ऑफ इसकी कोई वैल्यू आनी चाहिए, मतलब लिमिट में अगर लिमिट लगाऊं मैं अगर एफ ऑफ एक्स के ऊपर तो वो मेरी वैल्यू देनी चाहिए उसको, राइट। इतनी बात क्लियर है। अब लिमिट क्या कहती है कि उसके जो नेबरहुड का पॉइंट हो ना, नेबरहुड के पॉइंट का मतलब क्या है, मान लो मैंने ज़ीरो पॉइंट लिया, ज़ीरो से ज़रा सा पीछे चलो, ज़रा सा पीछे चलने का मतलब मैं ले लेती हूँ zero one minus one point nine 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 up to इतने बार, मतलब ये बिल्कुल अप्रोक्सीमेट किसके पास चला गया, ज़ीरो के पास चला गया, तो मैं इसको ज़ीरो लिख सकती हूँ। अब अगर मैं दूसरी साइड से देखूँ तो ये होना चाहिए zero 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 up to so on, और कहीं पे जाके नाइन आ गया या फिर टेन आ गया, कुछ भी आ गया मेरी वैल्यू, मतलब इसको मैं इसको भी लिख सकती हूँ ज़ीरो। तो यहाँ कहने का मतलब क्या है कि लिमिट में अगर मैं x tends to a f of x put करूँ, मतलब एक्स टेंड्स टू ए की वैल्यू, ए यहाँ पे कोई भी वेरिएबल हो सकता है, इस केस में मैंने लिया ज़ीरो, तो वो एग्जिस्ट करे यानी कि उसमें हो। तो देखो अब इस पूरी लाइन पे ज़ीरो है, है और इसके अप्रोक्सीमेट की जो वैल्यू देती है वो भी इस लाइन पे है, है क्योंकि इस लाइन में बिल्कुल भी ब्रेक नहीं है। इतनी बात क्लियर होगी आपको। तो फर्स्ट कंडीशन क्या थी कि एफ ऑफ ए एग्जिस्ट करना चाहिए और वो कैसा होना चाहिए, फाइनाइट, डेफिनेट और रियल। सेकंड कंडीशन क्या थी कि अगर मैं लिमिट लगाऊं उस पर तो लिमिट भी में क्या मेरे क्या होना चाहिए, एफ ऑफ एक्स एग्जिस्ट करना चाहिए। और अब बात करते हैं थर्ड केस की। थर्ड केस क्या कहता है कि अगर मैं एफ ऑफ एक्स पे लिमिट लगाऊं एक्स टेंड्स टू ए, यहाँ पे तो एग्जिस्ट करेगी, वो एग्जिस्ट होने के बाद उसकी जो वैल्यू आएगी वो एफ ऑफ ए आएगी, राइट। देखो एफ ऑफ ए एग्जिस्ट करा दिया था, उसके बाद लिमिट लगा के एफ ऑफ एक्स भी एग्जिस्ट करा दिया। अब ये दोनों चीज़ें क्या आनी चाहिए, इक्वल आनी चाहिए। इतनी बात क्लियर है। बस यही हमारे क्या कहती है, continuity कहती है। सबसे पहले मान लो मेरे पास, आपको इसको एक और डिटेल में मैं आपको समझाने की कोशिश करूं। मान लो मेरे पास ये कोई लाइन है, ये वाली, इसको मैं नाम दे देती हूँ, दूसरी लाइन बनाते हैं। मान लो मेरे पास कोई लाइन है, ये ये मेरे पास कोई लाइन है, ठीक है। अब इस लाइन पे क्या आ गया, एफ ऑफ एक्स की मैंने, मैंने कोई वैल्यू पुट की है एफ ऑफ एक्स की, और वो मेरी एग्जिस्ट करती है यहाँ पे, राइट। और वो वैल्यू क्या आएगी, मान लो मैंने एफ ऑफ एक्स की वैल्यू इसको देख के पुट की थी, वो वैल्यू मेरी यहाँ आई, यानी कि इसको देख के पुट किया, यानी कि एफ ऑफ एक्स भी मेरे पास है, क्योंकि एग्जैक्ट जो मैंने वैल्यू पुट किया वो तो मेरे पास होगी ही। और उसकी जो वैल्यू ग्राफ पे चाहिए मेरे को, वो वाली वैल्यू भी मेरे पास है, और वो दोनों वैल्यूज़ क्या हैं मेरी, इक्वल हैं। तो अब मेरे पास ये क्या हो गया, फंक्शन कंटिन्यूअस हो गया। इतनी बात क्लियर है। चलिए अब देख लेते हैं इसके कुछ, अ, फंक्शंस कैसे कैसे अपनी वैल्यूज़ को गेन करता है। तो इसकी थ्योरम्स कुछ हैं। If f and g be continuous function, अगर एफ और जी कंटिन्यूअस फंक्शन है एट ए, किसी भी फंक्शन ए पे, then f plus g is continuous at a. अब कंटिन्यूअस होने के लिए सबसे पहले क्या होना चाहिए था, एफ ऑफ ए होना चाहिए था, ठीक है। और लिमिट अगर मैं लगाऊं x tends to a f of x पे, तो वो भी होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। और थर्ड की चीज़ क्या थी कि ये दोनों क्या होनी चाहिए, इक्वल, यानी कि ये दोनों चीज़ें एफ के केस में भी ट्रू हैं और जी के केस में भी ट्रू हैं। जी को कैसे लिखेंगे, जी ऑफ ए भी एग्जिस्ट करता है, limit x tends to a g of a भी एग्जिस्ट करता है, जी ऑफ एक्स भी एग्जिस्ट करता है, और ये दोनों इक्वल भी हैं, ठीक है। तो एफ की कंडीशन भी मैंने लिख दी और जी की कंडीशन भी लिख दी। अगर मान लो मेरे पास एफ भी कंटिन्यूस और जी भी कंटिन्यूस है, तो उनकी एडिशन भी क्या होगी, कंटिन्यूस। कोई फंक्शन मेरे पास ये कोई ग्राफ है, ठीक है, इसमें मेरे पास एफ भी कंटिन्यूअस फंक्शन है और मान लो जी भी कंटिन्यूअस फंक्शन है, इसके साथ साथ चल रहा है या कहीं और भी लगा लो, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है, जी ऑफ एक्स की वैल्यू मैंने यहाँ ले ली, तो क्या इनका एडिशन भी कंटिन्यूअस होगा? तो इनका एडिशन भी क्या होगा? कंटिन्यूअस, राइट। अब बात करते हैं इनके डिफरेंस की। इनको ऐसे पढ़ने का तरीका देखना आप, आपको ज़्यादा क्लियर होगा कि f minus g is continuous, मतलब उनका डिफरेंस भी क्या होगा? कंटिन्यूअस। कब? जब f और g दोनों कैसे फंक्शन है? कंटिन्यूअस। अब थर्ड कंडीशन क्या कहती है कि मेरा c into f is continuous. C यहाँ पे कोई भी रियल नंबर है, अगर किसी भी रियल नंबर को f से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो भी क्या चीज़ होगी? कंटिन्यूअस। इस, इस बात को हम कैसे समझ सकते हैं? इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि देखो मेरे पास कोई फंक्शन ऑलरेडी कंटिन्यूअस है, मान लो मैं आपको इसको ग्राफ में बना के दिखाऊं तो मेरे पास ये कोई ग्राफ है और मेरे पास ये कोई कंटिन्यूअस फंक्शन है, ठीक है। अब मैं इसको मल्टीप्लाई कर देती हूँ थ्री से, तो इसकी वैल्यू थोड़ी सी बढ़ेगी। कुछ भी मैंने मान लो मैंने इसको किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर दिया, उसकी वैल्यू बढ़ के ये आ गई, लेकिन है तो अभी भी ये कंटिन्यूअस ना, कहीं पे ब्रेक तो नहीं आया। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि वो वैल्यूज़ क्या देगी? कंटिन्यूअस देगी। अब फोर्थ कंडीशन क्या कहती है कि f into g is continuous, मतलब f को अगर मैं किसी g से मल्टीप्लाई कर दूँ, जो, जो भी कंटिन्यूअस है, दोनों फंक्शन को मैं आपस में मल्टीप्लाई कर दूँ तो उनकी जो मल्टीप्लिकेशन होगी वो भी कंटिन्यूअस होगी एट फंक्शन ए पे, ठीक है। अब इनकी लास्ट, लास्ट कहता है कि इनकी जो डिवाइड होगी वो भी क्या होगी? कंटिन्यूअस। अब जो इनका यूज़ है वो हम करेंगे क्वेश्चंस में, राइट। I hope आपको continuity समझ आई होगी। बस या लास्ट में याद रखने के लिए आप क्या कह सकते हो कि कोई भी फंक्शन अगर कंटिन्यूअस हो तो उसका रेगुलर होना ज़रूरी है। मान लो अगर कोई फंक्शन ऐसा हो या फिर इस तरह का हो या फिर कुछ भी किसी भी टाइप का फंक्शन हो, अगर वो रेगुलर चल रहा है तो वो कंटिन्यूअस है। मान लो अगर वो रेगुलर चलते चलते उसमें थोड़ा सा भी ब्रेक आ गया तो वो क्या हो जाता है? डिसकंटिन्यूअस हो जाता है। बस इस तरह हम इस अपने टॉपिक को वाइंड अप करते हैं। फटाफट एक बार रिवीजन ले लेते हैं। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा कि इसका कैसे हम, क्यों हम इसको पढ़ते हैं, differentiability में यूज़ कैसे होता है, D S upon D T कैसे जब हम निकालते हैं तब इसका यूज़ करते हैं, कंटिन्यूस की कैसे पढ़ी है कि continuity कैसे होता है, एक जब रेगुलर नंबर को हम उस पर डिनोट करते हैं लाइन पे, इसको जस्ट ग्राफ के माध्यम से हमने समझा है। उसके बाद हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी है। डेफिनेशन अगर कंटिन्यूस तभी होगा किसी पॉइंट पे जब एफ ऑफ ए एग्जिस्ट करेगा और limit x tends to a f of x भी एग्जिस्ट करेगा और वो दोनों चीज़ें क्या होंगी, इक्वल होंगी। फिर हमने इसको कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ी हैं, क्या अगर एफ और जी कंटिन्यूस होगा तो उनकी एडिशन भी कंटिन्यूस होगी, सब्ट्रैक्शन भी, मल्टीप्लिकेशन भी और डिवाइड भी, और अगर हम उसको किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो भी क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, keep watching and stay tune with us if you like the video.